मैं तो क्या को हूँ कि सुभी मैं भूला था सामको अपनी घर आ गया आजानीय सखी जट मोदेने जो हैं और तुम्हां को कि ना खाऊंगा इस प्रकार कांगर्स पुरे रास्तन में चाहिए निए और आपके ने तुम्हें कांगर्स का जंदा बात होगा इने सब दोग्साद मारी कॉम्हान बात है पूरे देश में आज जो गणी की मेहनद कश्टों की किसानों की रावर गांदी जी के नितृत में हो रही है और श्री सचिन बाइबर्टी के नितृत में राजिस्तान में हो रही है और यह उमीद करते हैं इस लवाई को आगे बढ़ाना चाहते हैं और देश के अंदर जो आज जन भी विवेदी करीब विवेदी जो सरकार है इस सरकार को उखाज देखने के लिए और मैं आज उसाथियों से भी अपीर करता हूं कि वावे और राहो गांदीर यह उसंचिक पाइलेस्टी की यह जो जो लगाई आगे चाहते हैं और जो आज़ा है आज़ा देखना करता जी बादी कोपेश कमीटी के मारे मास्टर चर्ट अबारी आज़ा के पूर्भणाओ अग्दाज मैं अग्दाव अग्दावाराइब सुवेज जी पधिश कंभिस कमीटी के बाद आज़ा हुए आज़ा फास्वर नांदेटी यह दुक्साओ अग्दावार जाही है आप खुट आपके साथ जो पार्शन है, बूर पार्शन है, सर्बंद, बूर अपल्च, पंजाय संत्री से जिते हुए, बूर के सदसेगर, तो तमाम नोगाज हनुमान करदिना और मादबू से लिए कि आप समया बदाये हो, और एक पर तुमें उस संद्धन, उस परिवार, तुमें नितिक्स दल से आपनों जन्याज उन्दाता दुबा है, मैं सभश आप सभी लोगों का और मारे बूरत कुर्गदायवों का बहुत बहुत स्वारत परियाता हुए, प्रदेश कामेश की तरफ से आपने आप जो अपचारिक सदस्ता हेनेर कही है, मैं स्वारत वो इस पूरे राजस्थान के अंतर जो आज मिर्मित हुआ है, उसका भी प्रतीक है। आपको नहीं दी गई है, आपको पांच साथ के लिए सेवा करने का वापा जन्ता ने दी है, और जन्ता आज पस्ता रही है। आपको नहीं दी है, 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 कि इस देश के अंदर जब से केंद्र की सरकार नरिद मोदी के नित्रितियों में आई है जब से प्रदेश के अंदर वसुंद्रा राजे सरकार आई है तब से लगातार इस देश के किसानों के साथ गरीबों के साथ नजोँञानों के साथ महलाओं के साथ व्यापारियों के साथ धोका हो रहा है और उन्हें लगता है कि ये जो सरकार है इसने हमें ठगा है आज राहुल गांधी जी के नेत्रुट में पूरे देश के पैमाने राजिस्तान के संदर में सिरसचिन पाइलट जी के नेत्रुट में ये लड़ाई जो किसानों की लड़ाई है गरीबों की लड़ाई है इस करता हूं कि जो लोग भी इस लड़ाई में श्री राहूल गांधी जी स्री सचिन पाइलेट जी जो कॉंग्रेस पार्टी की का का यह यह जो मुहीम है इसमें जितने लोग भी साथ देना चाहेंगे सब को एक जूठ होकर यह जो देश को पीछे ले जाने वाली जो शक्तियां केंद्रे और राजी में हैं इस सरकारों को उखार भेगने का काम करेंगे राजस्थान के दो पूर विदायक दॉक्तर सुरेश जी और अगरवाल साहब आज कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हुए हैं मैं सहर्ष इन दोनों पूर विदायकों का स्वागत करता हूँ इनके साथ जो पारशद, पूर पारशद, जनप्रद्निदी आदी आज कांगरेस में शामिल हुए हैं उससे निसंदे कांगरेस पार्टी को मजबूती मिलेगी आने वाला समय आम विक्ती का है, किसान का है, नौजवान का है और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार राईसान बनने जा रही है इस बात को सब लोग समझते हैं और भाजपा ने जो धोका दिया जंता को तरस्त किया आज पूरी दरे वो बेनकाब हो चुके हैं ये सचाई भी अब छिपी नहीं है आज इन दोनों पूर विधायकों के शामिर हो से लोग जुड़े हैं राहूल गांदी जी के नित्युत में कॉंग्रेस पार्टी को और ग्यापक बनाने के लिए हम लोग मिलकर काम करेंगे मैं पुने इनका स्वागत करता हूं और 29 तारिक को नई दिल्ली में जो रैली हो रही है आक्रोश रैली उसमें हम सब लोग बढ प्रलतन है वो और गती पकड़ेगा और 2019 में कांग्रेस की सरकार बनेगी और एक राहूल गांदी जी य को बढदनमत्री बनाएंगे बारत सरकार ने पक्षपात किया है ये बात पहले बार नहीं हुई है आंधर पदेश में जो भेदबाव हुआ है तमिलाट के लोगों के साथ जो भेदबाव किया जा रहा है और आज केंज सरकार के ही लोग अगर राजिस्तान मतपदेश को नीजा देखाने की कुशिश करते है तो उनकी नीगे को परतस्रिशित करता है मैं इस बात का खंडन करता हूँ देश एक है राष्टर एक है हम सब बराबर के नागरिक यह हैं जबुरत इस बात कि सरकार ध्यान देकर गरीब किषानों की मदद करे राजिस्तान मत्पदेश में दोनों जर्क भाज़ों की सरक सब्सक्राइब करना चाहिए मुखमंदी जी को भी पधान मंदी जी को भी को कांग्रेश मांद सीखता के कारे करता रहे हैं शुरु में ऐसे मेडिकल को ले चाहतर संग के अद्रक्स थे बाद में यूद कांग्रेश में आए फिर कांग्रेश में आए 1993 में कांग्रेश की टीगट मिली उस समय से कांग्रेशी विचार दा रहे हैं सुरु से चाहतर जीओं से बीच में कुछ प्रिस्तियां इस तरह की हुई कार्यकर्टाओं की दबाव में 2003 में चुनाव लड़ना पड़ा और आज खुशी है कि घरवापसी हुई है और घरवापसी पे तेरे ख्याल में कितनी खुशी होती है इसका सब्दों में बयान नहीं कि इस पर शर्त रखी है कि पार्टी को मजबूत करेंगे पार्टी की जो पुरानी परतिष्ठा थी उसको वापिस स्थाफित करने में हमारे नेता सचिंजी पाइलेट और हमारे नेता राहुल जी गांदी के जोद भी निर्दिशा निर्देश होंगे उन निर्देशों की एक्सेट से पालना करते इन सब को एक करने के लिए एक मंसमिल आने के लिए और संपर्दाइक ताक्तों को मूं तोर जवाब देने के लिए हम कांग्रेस के साथ जुड़े हैं यह एक हमारे इशार ने तो जार से बाद इस वार विक्टिकर नहीं मेली तो क्या बगाउत का फूर्ट दिवले गए ग लेकिन अब आखरी सांस तक कांग्रेस के साथ रहे हैं कि इसको मतादिकार का उपयोग करना चाहिए उसको मतादिकार का अधिकार मिलना चीए वह चाहिए हमारा विरोधियों लेकिन चूंकि उस तरफ भी मैं कुछ दिन रहा हूँ वहां ये ट्रेनिंग दी जाती है कि किस तरह से आपको बीएलो को प्रोचान दे के बीएलो को अपने पक्ष में करके और एक एक बूत में कम से कम 20-30-50 मताता तो इस तरह से जुड़वा हो या एक मताता ऐसा लगे कि लिश्चित रूप से विरोधी पार्टी को वोट देगा तो उसका वोट दूसरे बूत में सिफ्ट कर दो जैसे आप पड़ी लिखी के टेगरी में हैं आपके पास इतना टाइम नहीं होगा आप दफ्तर भी जाते हैं आपकी पारिवारी के जिम्मेदारिया भी हैं आपकी भी एक सामने वाली पार्टी को नुक्सान हुआ और वह भी एक सद्यंतर करने वाली पार्टी को फाइदा हुआ तो इस तरह ऐसे रैड ग्रीन एंड यलो इसमें बाटने का मैंने बोला है बूत पे हर वोट को हर घर को